हे एवरीवन, सुबह सुबह पाँच बजे दिन की शुरुआत हो रही है गर्म पानी से और गर्म पानी पीकर मैं आ गई हूँ garden में। आज मुझे garden में बहुत सारे काम है। सबसे पहले तो मुझे क्यारियाँ तैयार करनी हैं क्योंकि मुझे आज कुछ सब्जियों के और फूलों के बीज लगाने हैं। तो अच्छी तरह से मैं जिन भी क्यारियों को तैयार करना है उनको तैयार कर लिया है और अब मैं ऊपर वाला जो ये स्टैंड वाला हिस्सा है इसको करने वाली हूँ क्लीन। और इन सभी गमलों को मैंने नीचे उतार लिया है क्योंकि यहाँ इस क्यारी में बीज लगने के बाद एक बार पानी डालने के बाद फिर मुझे कई दिनों तक इस क्यारी में पानी नहीं डालना है, इसलिए मैं इस स्टैंड की आज क्लीनिंग करने वाली हूँ। वैसे भी वीकली या फिफ्टीन डेज़ में एक बार मैं सभी पॉट हटाकर यहाँ से ये सारा हिस्सा क्लीन करती हूँ। तो सोचा क्यों ना लगे हाथ इस काम को भी कर लिया जाए। मेरे ज़्यादातर गमले तो स्टैंड पर ही रखे हुए हैं, लेकिन नीचे वाली रो में रखे हुए गमलों को मुझे कुछ दिनों बाद हटाकर इस तरह से क्लीनिंग करनी पड़ती है, क्योंकि बिना स्टैंड के जब हम गमले रखते हैं और उन्हें ज़्यादा दिनों तक हटाते नहीं हैं या अपनी जगह से हिलाते नहीं हैं तो चींटियाँ उसमें अपना घर बनाने लगती हैं। और जब मैं इस तरह से इन्हें हटा कर के रखती हूँ तो साथ ही साथ मैं इनके पुराने पत्तों की कटाई छटाई और इनमें जो गुड़ाई का काम है वो भी कर देती हूँ। इससे क्या है ना कि जो सड़ी हुई पत्तियाँ हैं वो निकल जाती हैं टाइम टू टाइम और उससे दूसरी पत्तियाँ जो हैं वो ख़राब नहीं होती। और ये सड़ी हुई पत्तियाँ जो है ना, ये आपकी जो फ्रेश पत्तियाँ होती हैं उनको भी ख़राब कर देती हैं। इसलिए गमलों की टाइम टू टाइम आप काट छाँट करते रहें और उसमें गुड़ाई करके आप फर्टिलाइज़र भी डालते रहें। वीडियो को मैंने एडिटिंग में फास्ट करके लगाया है ताकि आप मेरी इस gardening से ज़्यादा बोर ना हो, लेकिन असलियत में इस काम को करने में मेरी अच्छी खासी एक्सरसाइज हुई है। खैर, जो काम हमें पसंद होता है उसे करने में हमें मेंटल सेटिस्फेक्शन मिलता है, फिर चाहे वो कितनी ही मेहनत वाला क्यों ना हो, और साथ ही हम हेल्दी भी रहते हैं। सारा काम करने के बाद garden में जितना भी गंद मचा था वो सब मैंने झाड़ू से इस तरह से क्लीन किया। और ये जो पत्ते होते हैं इनको मैं फेंकती नहीं हूँ, इस तरह से एक बड़े से बैग में इन्हें मैं कलेक्ट करके रखती हूँ और फिर अपने टॉप फ्लोर पर जा कर के मैं इसे कंपोस्ट बिन में डाल देती हूँ। सारे काम निपटाने के बाद अब तैयारी है बीज लगाने की। सबसे पहले मैं इस बड़ी वाली क्यारी में लगाने जा रही हूँ पालक के बीज। मैंने बीजों को भिगोया नहीं है, डायरेक्ट ही लगा रही हूँ और मैं हमेशा इसी तरह से लगाती हूँ और बहुत ईजिली पालक के बीज ग्रो भी हो जाते हैं।
बीजों को मैंने इस तरह से रैंडमली मिट्टी में छिड़क दिया है और उसके ऊपर एक पतली सी लेयर मिट्टी की बिछा दी है और लास्ट में मैं इसमें अच्छा खासा पानी डाल दूँगी और फिर जब बीजों से हल्का हल्का प्लांट आपको नज़र आने लगे तभी इसमें पानी डालना होता है। बहुत ज़्यादा सब्जियाँ मैंने कभी लगाई नहीं हैं, लेकिन पालक, मेथी, धनिया ये सब मैं हर साल लगाती हूँ, पुदीना भी लगाती हूँ, बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। लेकिन इस साल मुझे अपनी फ्रेंड से थोड़े से बीज मिले हैं तो मैं उन्हें भी लगाने वाली हूँ और देखने वाली हूँ कि मेरा क्या एक्सपीरियंस होता है। पर इन बीजों की मुझे कोई पहचान नहीं हो पा रही है कि ये किस सब्ज़ी के बीज हैं, क्योंकि सभी बीजों के ऊपर ना कलर चढ़ा हुआ है। अगर आप लोगों को पहचान हो पा रही है तो मुझे बताइएगा और मैं इन्हें रैंडमली मिट्टी में लगा देने वाली हूँ। ये एक और क्यारी मैंने तैयार की है और मैंने इसमें एक साइड पे मैं इसे फ्लावर्स के लिए रखने वाली हूँ और आधी क्यारी में मैं वेजिटेबल्स लगाने वाली हूँ, ताकि जब घर में एंटर करें तो फ्रंट साइड से फ्लावर दिखाई देंगे। और garden के अंदर वाले एरिए में मैंने इस क्यारी में सारी सब्जियों के बीज लगा दिए हैं और मुझे नहीं पता कि सब्जियों के बीज ये किस तरह से लगाने हैं, इनमें कितना गैप रखना है। और ये कुछ गेंदे के फूल के बीज हैं, ये भी मैंने लगा दिए हैं। और सारी क्यारियों में मैंने अच्छे से पानी डाल दिया है। पालक वाली क्यारी में भी मैंने पानी खूब अच्छे से लगा दिया है और जब इसमें से छोटा-छोटा ग्रीन ग्रीन प्लांट आपको नज़र आने लगे तभी आपको इसमें दोबारा पानी डालना है। इसके बाद मैंने पूरे garden को अच्छे से पानी दे दिया और garden का काम निपटाने के बाद नहा धोकर मैं आ गई हूँ पूजा घर में पूजा करने के लिए। आप भी दर्शन कर लीजिए मेरे गणपति बप्पा की, है ना क्यूट। मांग लीजिए कोई भी विश, गणपति बप्पा ज़रूर आपकी विश पूरी करेंगे। पूजा करने के बाद मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पर बन रही है सुबह की पहली तसल्ली वाली चाय, चाय मसाला और शक्कर के साथ। किस किस को मसाला टी पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताना। तसल्ली वाली चाय को एंजॉय करने के बाद यहाँ पर शुरू हो गए हैं मेरे किचन के बाकी काम। ब्रेकफास्ट में बन रहा है सूजी और वेजिटेबल का चीला और टिफ़िन में बन रहे हैं कढ़ी पकौड़ा, जो कि मैंने तड़का मार कर पंजाबी स्टाइल में बनाई है। किस किस को इसकी रेसिपी चाहिए कमेंट कीजिएगा, मैं अलग से इसका वीडियो बनाकर अपलोड करूँगी। और आगे का ये वीडियो है कुछ दिनों बाद का मॉर्निंग व्यू, जहाँ पर मैं आपको दिखाने वाली हूँ पालक का अपडेट कि कितनी ग्रो हुई है। लेकिन उससे पहले देखिए इन गुलाबों को, आजकल ये मेरे garden की ब्यूटी बने हुए हैं, खूब खिल रहे हैं। और सुबह-सुबह उठते ही garden में आओ तो इन फूलों को देख कर ना पूरा मन इन फूलों की तरह महक उठता है। सच में बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं इस टाइम ये फूल गुलाब के। और अभी आप देखिए पालक का अपडेट कि क्या अपडेट है इसमें। देखिए कितना ग्रो कर गई है, थोड़ी थोड़ी नज़र आनी स्टार्ट हो गई है। और इसके बाद मैं आपको इसका नेक्स्ट और दो दिन बाद का भी व्यू दिखाऊंगी कि दो दिन के बाद ये कितनी ग्रो हुई है। ये है नेक्स्ट दो दिन के बाद का व्यू। पालक काफ़ी अच्छी खासी ग्रो हो गई है। इसी के साथ वीडियो का मैं करती हूँ एंड। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही किसी और वीडियो के साथ। Till then bye bye.